अध्या एक हमारे आसपास के पदार्थ सबसे पहले पदार्थ जिसे हम अंग्रेजी में मैटर कहते हैं वह क्या है? हर वो चीज जिसके पास द्रव्यमान ये अर्थात मास और आयतन अर्थात वॉल्यूम होता है वह पदार्थ कहलाती है जैसे पानी, पत्थर, उर्सी, इत्यादी इन सब चीजों को हम आपने आसपास देख सकते हैं और इसके अलामें भी बहुत सारी चीजे होती हैं जिनको हम देख सकते हैं और जिनके पास द्रव्यमान और आयतन दोनों होता है और उसे हम पदार्थ कह सकते हैं पर ऐसा जरूरी नहीं है कि हम हर पदार्थ को अपनी आखों से देख सकें जैसे हवा यह भी एक पदार्थ है पर हम इसे देख नहीं सकते हैं पदार्थ कड़ों से मिलकर बना होता है कड़ों को हम अंग्रेजी में particles भी कहते है पदार्थ के कड़ बहुत ही छोटे होते हैं इतने छोटे कि हम उनकी कलपना भी नहीं कर सकते पर अगर मैं तुम्हें बोलूं कि सुई की नोक के बारे में कलपना करो तो कड़ का dimension यानि size इससे भी लाक गुना छोटा होता है अब सोच सकते हो कि कितना छोटा होता होगा पदार्थों का कड़ पदार्थ के कड़ों के कुछ विशेश गुड़ होते हैं आईए उन पे एक नजर डाले पर एक बात बता दू कि ये जो विशेश गुड़ हमने पढ़ने वाले हैं या उस पदार्थ की विशेशता और अवस्था बताने में बहुत ही महत्रपूर्ण भूमिकाने बाते हैं आईए देखते हैं कैसे पहला पदार्थ के कड़ों के बीच रिक्त स्थान होता है इसे समझने के लिए हम एक एक्सपेरिमेंट यानि क्रिया कलाब करते हैं हमने एक गलास में पानी भर लिया अब उसमें हम कुछ मात्रा में चीनी डालने वाले हैं तो ये हमने कुछ मात्रा में चीनी डाल दिया अब हम इसे अच्छे से stir यानि के mix करने वाले है after mixing यानि मिलाने के बाद हमने देखा कि चीनी पूरी तरीके से घुल चुकी है पर फिर भी पानी का जो level यानि की रेखा है वो अभी भी वहीं पे बनी हुई है इससे यह थाबित होता है कि जो पानी के कड़ों के बीच के जो रिक्तस्थान थी उसमें सुगर यानि चीनी के जो कड़ थे वो जाके स्थापित हो गए इससे यह थाबित होता है कि पदार्थ के कड़ों के बीच में रिक्तस्थान होता है पदार्थों के कंड हमेशा गतिशील होते हैं यानि अगर कोई भी पदार्थ है तो उसके कंड के पास कोई न कोई उर्जा होती है जो उसे हमेशा गति में रखने के लिए मदद करती है भले ही वो ठोस हो या तरल हो या गैस हो कुछ न कुछ तो उर्जा हर में होती है हम इसके बारे में आगे डीटेल में पढ़ेंगे विस्तार में पढ़ेंगे तीसरा पदार्थ के कड़ एक दूसरे को आकरशित करते हैं और यह आकरशन का जो सीमा होती है यह सबसे ज़ादा होती है ठोस में उससे कम दरल में उससे कम गैस में इसके बारे में भी हम आगे पढ़ेंगे आएए अब पढ़ते हैं पदार्थ की अवस्थाएं यानि की states of matter के बारे में इसे हमने तीन पार्ट में डिवाइट किया है पहला solid state यानि की ठोस अवस्था दूसरा liquid state आएए अब इनके बारे में विस्तार में पढ़ते हैं आएए अब इस चित्र से पदार्थों के बारे में थोड़ा और समझने की कोशिश करते हैं पहला solid यानि की ठोस अवस्था इसमें जैसा आपको प्रतीत हो रहा है इसके कण जो है स्थिर दिख रहे हैं पर ऐसा बिलकुल एकदम स्थिर नहीं होते वो अपनी position यानि जगह पे रहते तो हैं पर उसके about डोलते रहते हैं अर्थात उनमें भी कुछ उर्जा होती है पर अगर हम द्रव में आएं तो ठोस के comparison यानि तुलदा में उसमें उर्जा ज्यादा होती है और वो एक जगह से दूसरे स्थान पे मूफ कर सकते हैं पर अगर गैस की अवस्था में आएं तो उसमें और ज्यादा डोलने की छमता होती है क्योंकि उसमें उर्जा और होती है और इसमें तो जो कड़ होते हैं वो बिलकुल भी अपनी जगह पे स्थिर नहीं रहते हैं वो रैंडमली इधर उधर मूफ करते रहते हैं आईए अब पढ़ते हैं ठो सवस्था के बारे में विस्तार से कुछ उधारण जैसे कुर्सी, पत्थर, बर्फ, रबर बैंड, इत्यादी अब उनकी कुछ विस्ता है वे निश्चित द्रव्यमान यानि मास, आयतन यानि वॉल्यूम एवं आकार यानि शेप के होते हैं वे कठोर होते हैं उनके कड़ों की बीच दूरियों लगू होती हैं अर्थात छोटी होती है उनके कड़ों के बीच का आकर्शन बल प्रबल होता है यही कारण है कि उनके कड़ों के बीच दूरियां लगू होती हैं और वह एक दूसरे से ज़्यादा दूर जा भी नहीं सकते हैं आईए अब पढ़ते हैं द्रब अवस्था के बारे में कुछ उधारन जैसे पानी, दूद, पारा, इत्यादी हलाकि पारा जो है सिर्फ सामान ये तापमान पे द्रब अवस्था में होता है अब उनकी कुछ विशेशता हैं जैसे वे निश्चित, द्रब यमान यानी मास और आयतन यानी वॉल्यूम के होते हैं उनका द्रब्यमान और आयतन बदलता नहीं है उनमें बहाव होता है, अगर हम किसी भी द्रब को एक उंचे स्थान से नीचे स्थान की तरफ छोड़ दें तो वो अपने आप बहता है इनका आकार निश्चित नहीं होता या आप जिस भी बरतन में डालेंगे वह उस बरतन का आकार ले लेगा ठोस की अपेक्षा द्रब में रिक्त स्थान अधिक होता है और जैसा कि हमने पहले भी देखा था क्योंकि इसमें उर्जा जादा होती है इसलिए इसके कड़ एक दूसरे से ज़्यादा दूर तक जा सकते है और इनमें एक दूसरे से दूर जाने की चमता अधिक होती है जिस कारण इनमें रिक्त स्थान भी अधिक होता है अब तीसरे नमबर पे गैसी अवस्तर कुछ उधारन जैसे वास्प यानि भाप, ऑक्सीजन गैस, नाइट्रोजन गैस, कार्बन डायकसाइड गैस, इत्यादी गैस की कुछ विशेस्ता है जैसे वे सिर्फ निश्चित द्रविमान यानि मास्के होते है इनका आकार और आयकन निश्चित नहीं होता आप इसे जिस भी बरतन में डालेंगे या उस बरतन को पूरी तरीके से occupy यानि की भर देगा और इस प्रकार उसका आयतन निश्चित नहीं होता और आकार तो वैसे भी, क्योंकि अगर हम जिस बरतन में डाल रहे हैं उसको पूरी तरीके से अगर वो फर रहा है तो उसका आकार वो खुद लेने वाला है तो हम समझ सकते हैं कि उसका आकार और रायतन निश्चित नहीं होता द्रव के अपेक्षा गैसों में कड़ों के बीच रिक्तस्थान बहुत अधिक होता है इसलिए क्योंकि इसमें द्रव और ठोस के मुकाबले बहुत ही ज़्यादा उर्जा होती है और इनके कड़ एक दूसरे से बहुत दूर जाने की चमता भी रखते हैं और इनमें आकरशन भी बहुत कम होता है ठोसों और द्रव्यों के तुलना में गैस की संपीडित्या काफी अधिक होती है संपीडित्या को हम compressibility भी कहते हैं अर्थात अगर हम किसी ठोस को बल लगाके उसकी अवस्था को बदलना चाहें तो हमारे लिए वो बहुत ही मुश्किल का काम होगा और हलाकी द्रव के लिए यह मुश्किल होगा पर इतना भी नहीं पर अगर हम गैस के में आए तो उसे हम कुछ बल लगाके और ताक्मान को कम करके हम उसे आसानी से उसके अवस्था को बदल सकते हैं यहां दिखाता है कि गैस की कंप्रेसिबिल्टी यानि संपीडिता काफी अधिक होती है आईए अब एक महतफूर्ण बिंदू पर नदर डालें गैसों के कणों की अनियमित गती के कारण ये कण आपस में और बरतन की दिवारों से टकराते हैं बरतन की दिवारों पर गैस कणों द्वारा प्रती इकाई छेतर पर लगे बलको गैस का दबाव कहते हैं आईए देखते हैं जैसे सपोस्ट कर लिए ये एक बरतन है और इसमें हमने एक गैस को भर दिया और इस गोले से मैं गैस के कणों को दर्शा रहा हूँ ये गैस के कण हमेशा गती शीर होते हैं और इनकी गती की दिशा निर्धारित नहीं होती है ये इधर उधर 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 टकराकते हुए गती करते रहते हैं जैसे सपोज ये वाला कण इधर जा रहा है तो ये वाला कण हो सकता है इधर जा रहा होगा ये वाला कण हो सकता है इधर जा रहा होगा ये वाला इधर जा रहा होगा इस प्रकार हर एक कण अनिश्चित दिशा में गती करते रहते हैं जिस कारण वह बर्तन से जाके टकराते हैं और उस पे कुछ बल लगाते हैं तो अगर हम उस बल को उस बर्तन के छेत्रफल से भाग दें तो जो हमें मिलेगा हम उसे गैस का दबाव कहते हैं अगर हम उसे equations में लिखना चाहें तेन प्रेशर इस इकुल टू अर्थाथ दबाव इस इकुल टू बल भाग छेत्रफल आईए अब नहीं आईए एक नजर डालते हैं अवस्था परिवर्तन पे solid यानिकी ठोस, gas यानिकी gas, liquid यानिकी द्रव तो अगर हमें द्रव अवस्था से ठोस अवस्था में जाना है तो हमें उसे freeze करना होगा अर्थाथ हमें उसका तापमान इतना घटाना होगा ताकि उसके कण इतने करीब आजाएं कि वो ठोस अवस्था में चले जाएं अब हमें अगर ठोस अवस्था से gas अवस्था में जाना है तो उसे हमें उसका तापमान इतना बढ़ाना होगा और उसे इतनी उर्जा देनी होगी ताकि उसके कण इतनी उर्जा लेके move करें इधर उधर गति करें ताकि वो gas अवस्था में चले जाए और अगर हमें gas अवस्था से अब द्रव अवस्था में जाना है तो हमें उसका तापमान घटाना पड़ेगा जिस कारण उसकी उर्जा हम थोड़ी सी कम करेंगे और वो कुछ स्थिर होंगे पर फिर भी वो कुछ गती करेंगे और उनका स्थान अभी भी निश्चित नहीं होगा जिसे हम द्रव कहते हैं और अगर हम उल्टी दिशा में जाएं तो अगर हमें द्रव को गैस में परिवर्तन करना है तो हम उसे बॉल कहते हैं या उबालना कहते हैं जिसमें हम उसका तापमान कुछ centigrade तक बढ़ाते हैं उससे क्या होता है कि जो लिक्विड के यानि द्रव के जो कण होते हैं उन्हें कुछ उर्जा मिलती है और वो और दूर दूर तक जाने की छमता रखते हैं अर्थात्वक गैस अवस्था में चले जाते हैं उसी प्रकार अगर हम गैस अवस्था को अगर सॉलिड अवस्था यानि ठो सवस्था में ले जाना चाहें तो उसमें हमें उसके तापमान को घटाना पड़ता है जिसके मतलब वो हमें उससे इतनी उर्जा निकाल लेते हैं ताकि वह कुछ निष्चत स्थान पर आ जाते हैं और उनमें आकारशन बहुत ही बढ़ जाता है